तो आज के इस वीडियो के अंदर आप सभी को बताने वाला हूँ आप अपने jio के सिम कार्ड में इंटरनेट स्पीड को कैसे इंक्रीज कर सकते हो। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको लाइव प्रूफ दिखाता हूँ। तो स्पीड टेस्ट का एप्लीकेशन ओपन कर लेता हूँ एंड दोस्तों गो के बटन पे क्लिक कर रहा हूँ। तो आप यहाँ पर स्पीड टेस्ट मेरा देख लीजिए। सो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो 300 400 एमबीपीएस की दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं 500 एमबीपीएस की स्पीड देखने को मिल रही है। तो अगर आपके भी सिम कार्ड में कुछ इस तरीके की इंटरनेट स्पीड को इंक्रीज करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको एक नए APN को सेट करना होगा। दोस्तों वीडियो को ध्यान से देखिएगा, वीडियो को कहीं से भी स्किप मत करिएगा और अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो उसके लिए आपको सबसे पहले सेटिंग में जाना होगा। तो चलिए हम चलते हैं सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद वहाँ पर आपको SIM card and mobile network का जो ऑप्शन मिलता है वहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको अपना सिम कार्ड को सिलेक्ट कर लेना है। सिम कार्ड सिलेक्ट करने के बाद वहाँ पर आपको एक एक्सेस पॉइंट नेम का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों मैंने यहाँ पर डिफ़ॉल्ट APN छोड़ के एक न्यू APN को सेट किया है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको प्लस वाले बटन पर क्लिक करना होगा या फिर न्यू APN का बटन दिख रहा होगा वहाँ पर क्लिक करना होगा। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का फॉर्म भरने के लिए पेज ओपन हो जाता है। दोस्तों यहाँ पे आपको एकदम ध्यान से फिलअप करना है, थोड़ा सा भी मिस्टेक नहीं करना है, क्योंकि यहाँ पर अगर आप थोड़ी सी भी गलती करते हैं तो इंटरनेट स्पीड इंक्रीज नहीं होगा। तो सबसे पहले जो नेम वाला ऑप्शन मिलता है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर टाइप कर लेना है jio5g नेट। यहाँ पर मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। सेम टू सेम आपको टाइप करना है jio5g नेट। यहाँ पर 5G का जी कैपिटल होगा एंड स्पेस लगा के आपको नेट लिखना है। Then आपको APN वाले ऑप्शन में लिखना है W W W dot jio dot com. Proxy को आपको नोट सेट छोड़ देना है। पोर्ट में आपको लिखना है eight zero eight zero. User name का ऑप्शन में आपको लिखना है jio इंडिया। Then password को नोट सेट छोड़ देना है। सर्वर में आपको यहाँ पर टाइप कर लेना है W W W dot Google dot com. M M S C को नोट सेट छोड़ देना। एम एम एस प्रॉक्सी में आपको note set, M M S port में आपको एट जीरो यहाँ पर लिख लेना है and M N C and M N C यहाँ पर M C C and M N C आपके फ़ोन में ऑलरेडी सेट होंगे तो वही रहने दीजिएगा। ऑथेंटिकेशन टाइप में यहाँ पर आपको क्लिक करना है पी ए पी और सी एच ए पी को। Then A P N type का जो ऑप्शन मिलता है तो यहाँ पर आपको डिफ़ॉल्ट then comma लगा के आपको एस यू पी एल दो ए पी एन टाइप को लिख लेना है। उसके बाद से आपको APN प्रोटोकॉल का जो ऑप्शन मिलेगा तो I P V four slash I P V six को सेलेक्ट करेंगे। APN रोमिंग प्रोटोकॉल में भी आपको सेम वही सेलेक्ट करना है। Then आप नीचे आएंगे तो एक बेरर का ऑप्शन मिलेगा, तो बेरर में आपको सबसे पहले एल टी ई को सेलेक्ट करना है। Then उसके बाद से जी पी आर एस को, और नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको एन आर का बेरर मिलेगा, जी एस एम का, टी डी एस डी एम में यहाँ पर आपको मिलेगा आई वालन। दोस्तों सभी बेरर को जो है सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको एम एन ओ टाइप वाला जो ऑप्शन मिलता है इसको आपको नन पर सेलेक्ट करेंगे। Then इसके बाद से इस APN को यहाँ से सेव कर लेंगे। दोस्तों APN सेव करने के बाद आप देखेंगे कुछ इस प्रकार का दिखाई देता है। तो APN को एक्टिवेट करने के लिए यहाँ पर एक बार आपको क्लिक करना होगा। जैसे आप क्लिक करते हैं तो आपके फ़ोन में ये वाला APN सेटिंग सक्सेसफुली एक्टिवेट हो जाता है। चलिए दोस्तों एक बार मैं फिर से आपको यहाँ पर लाइव प्रूफ स्पीड टेस्ट करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर वापस से मैं स्पीड टेस्ट का एप्लीकेशन ओपन कर लेता हूँ एंड दोस्तों यहाँ पर मैं टेस्ट अगेन के बटन पर क्लिक करूँगा।
तो आप यहाँ पर देख लीजिए जो यहाँ पर लाइव प्रूफ फिर से मेरा जो है कितना स्पीड टेस्ट में आने वाला है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर 300 400 एमबीपीएस तक की दोस्तों स्पीड जो है मुझे हमेशा की देखने को मिल रही है। एंड यहाँ पर आप पिंग भी देख सकते हैं, टेन एम एस का पिंग मिला हुआ है जो कि काफ़ी अच्छा है। तो अगर आप गेमिंग करते हैं तो गेमिंग के लिए भी आपको काफ़ी अच्छा होने वाला है। दोस्तों एपीएन सेट करने के बाद आपके फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट जरूर कर लीजिएगा। सबसे पहले आपको यहाँ पर पावर बटन दबा के रखना है। दबाने के बाद जो आपके सामने रिस्टार्ट का बटन आएगा वहाँ पर आपको क्लिक करके फ़ोन को जो है रिस्टार्ट कर लेना है। तो उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।